दोस्तों किसी भी चीज को ट्रांसलेट करने के लिए या तो आपको गूगल पर जाना पड़ता है या तो किसी अलगे एप्स को इस्टाल करना पड़ता है लेकिन क्या आपको पता है कि आपके फोन में पहले से इस्टाल फोटो एप्स की साहता से आप किसी भी चीज को ट्रा क्लिक करने के बाद आपको side में यहाँ पर three line मिल जागा उस पर आपको क्लिक करना है यहाँ आपको बहुत सारे option मिल जागे तो आपको first पर translate करने का option मिल जागा तो आपको उस पर click करने के बाद आपको उपर language change करने के लिए option मिल जागा तो उस पर आपको जाना है जाने के ब